नमस्कार दोस्तों, मैं राजनती बारी आप सभी लोगों का मेरे सेलेंज जोतिश मंतर में हार देख स्वागत करता हूँ अगर आप मुझसे और मेरे से जोड़ना चाहते हैं तो वीडियो की नीचे दी गई सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए तथा साथ ही बेल आइकन को भी आउन कीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके आज हम बात करेंगे कि सक्रांती पर याने जो आने वाली 15 जनवरी को जो सक्रांती आ रही है उस सक्रांती पर हम कौन सा दान करें क्योंकि आपको मालूम है कि सक्रांती पर किया गया दान अक्षे होता है मतलब जो भी आप दान करते हैं उसका जो फल होता है वो अक्षे होता वो कभी खतम नहीं होता और जो भी आप दान करते हैं उसका जो महत्व है वो हजार गुना बढ़ जाता है अब आप ये कहेंगे कि दान तो कभी भी कर सकते हैं और दान करना तो हमेशा ही अच्छा होता है फिर सक्रांती की दिन दान करना जादे अच्छा क्यों हो या सक्रांती की दिन किया गया दान अक्षे क्यों होता है या सक्रांती की दिन किया गया दान का महत वजो होता है वो हजार गोना क्यों होता है लेकिन आपको इतना जरूर पता होना चाहिए कि बिसेस समय, बिसेस दिती, बिसेस दिन पे किया गया कोई भी दान वो महत्पूर्ण होता है उसका फल जादे मिलता है इस बात को आप इस तरह भी समझ सकते हैं कि मान लिजे आप किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं और आपने गिफ्ट ख़रीदा और सामने वाले को देखे आगए कभी भी कोई दिन देखा ना कुछ भी और देखे आगा है तो क्या उस गिफ्ट की अहमित उतनी रहेगी क्या सामने वाला विक्ति उस गिफ्ट को सदा के लिए याद रख पाएगा शायद नहीं लेकिन वो ही गिव्ट अगर आप उसके बर्थडे पे दे या उसके किसी बिशेश दिन दे तो वो गिव्ट उसको सदा के लिए याद रहेगा कियार फलाना गिव्ट या उस व्यक्ति ने मुझे मेरे बर्थडे पे ये गिव्ट दिया था ठीक उसी प्रकार इन दिनों का भी रहता है इन तिथियों का भी रहता है कि विशेश दिथी विशेश दिन या विशेश समय पर अगर हम दान करते हैं तो उसका महत्व ज़्यादा होता है इसलिए मैंने आपको बोला कि सक्रान्ति पर आप दान अवश्य करें अब प्रश्न यह उड़ता है कि कौन सी चीज का दान करें जिससे हमें बहुत लाव हो या हमें हमारी मनों कामना पूरी हो तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि सक्रांती पर किया गया दान से आप अपने मनवांचित फल की प्राप्ति कर सकते हो अगर यही दान आप अपनी राशी के अनुस को किस प्रकार का या कौन सा दान करना चाहिए तो सबसे बात करते हम मेश राशी की तो मेश राशी वालों को गुड मुमफली और तिल का दान करना चाहिए आज की दिन मतलब मकर सक्रांती के दिन दूसरा है ब्रश राशी ब्रश राशी वालों को मुंग दाल दही और तिल करना चाहिए इन में से कुछ भी हैसा नहीं कि आपको दान करना इन में से कोई भी एक चीज का अपNowka staat कर सकते हैं आप बात करते हम मिथुन राशी की तो मिथुन राशी वाले व्यक्तियों को यह जिन लोगों की राशी मिथुने उन लोगों को चावल कंवल या मूं दान इससी हैं, उनको सोने के मोती, तावा या फिर गेहूं का दान करना चाहिए, खड़े गेहूं का दान करना चाहिए, बात करते हम कन्या राशी की, तो जिन लोगों की राशी कन्या है, उन लोगों को खिछडी, हरे कपड़े या कंबल का दान करना चाहिए, हम बात करते हैं बात करते हैं ब्रश्चिक राशिकी जिन लोगों की राशी ब्रश्चिक है उन्हें लाल कपड़ा, मूंगा ये तिल का दान करना चाहिए तिल याने तिली का दान करना चाहिए जिन लोगों की राशी धनु है उन्हें पीला कपड़ा, खड़ी हल्दी तथा सोने के मोती का दान करना चाहिए अब इन में से जो आपको ठीक लगे आप उसका दान कर सकते हो अब बात करते हैं मकर राशी की जिन लोगों की राशी मकर है उनको काला कंबल, तेल या काले तिल का दान करना चाहिए अब नाम आता है कुम राशी का तो जिन लोगों की राशी कुम है तो उन्हें काला कंबल, काली तिल या काली उड़त का दान करना चाहिए अब हम बात करते हैं मीन राशी की जिन लोगों की राशी मीने उन्हें रेश्मी कपड़ा, चने की दाल, चावल या फिर तिल का दान करना चाहिए ये थे राश्यों के अनुसार कौन से दान आप कर सकते हो और अगर आप राश्यों के अनुसार दान करते हो इस वर्ष मकरसकरांती पर तो आपको इसके बहुत ही अच्छे परीणाम पराप्त होंगे और वो भी बहुत जल्दी बैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दान किसी भी चीज़ का किया जा सकता है लेकिन अगर आप अपनी राशी के अनुसार और विशेश दिन पर इसका दान करते हैं तो इसका महत जादे हो जाता है और इसलिए लोग इन तितियों पर या इन तेहारों पर अक्सर दान करते हैं तो चलिए कैसे लगा आपको ये वीडियो और इसमें दीगर जान करें अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज असे लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे शेले जोतश मंत्र को सब्सक्राइब कीजिए आज के विस इतना ही मिलते हैं एक नए विशे के साथ तब